नमस्कार दोस्तों, मैं नेहा Competitive Prepare Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करती हूं। आज हम यहां देखेंगे 16 जनवरी 2023 का महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स प्रश्न विवरण के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। सातवां सशस्त्र बल पूर्व सैनिक दिवस कब मनाया गया है? उत्तर, 14 जनवरी को। देश में भारतीय सशस्त्र सेनाओं द्वारा वर्ष 2017 से प्रत्येक वर्ष 14 जनवरी को हमारे बहादुर सेना नायकों और पूर्व सैनिकों की राष्ट्र के प्रति निस्वार्थ सेवा और बलिदान के सम्मान में पूर्व सैनिक दिवस वेटरन्स डे मनाया जाता है। शुरुआत में इसे आर्मिस्टिस डे कहा जाता था। भारत के इतिहास में ऐसे में इन तीनों सेना के सैनिकों ने भारत के लिए अनगिनत बलिदान भी दिए हैं। जो सेवामुक्त है उन्हें वेटेरन कहा जाता है। इन वेटेरन का योगदान भारत के लिए सबसे महत्वपूर्ण रहा है। ऐसे में हर साल उनके योगदान को सराहने के लिए त्रिसेवा पूर्व सैनिक दिवस का आयोजन हर साल किया जाता है। प्रश्न, स्टार्टअप मेंटरशिप के लिए मार्ग पोर्टल कौन लॉन्च करेंगे? उत्तर, पीयूष गोयल। केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग, उपभोक्ता मामले, खाद्य व सार्वजनिक वितरण और वस्त्र मंत्री पीयूष गोयल द्वारा 16 जनवरी 2023 को नई दिल्ली में वाणिज्य और उद्योग राज्य मंत्री सोम प्रकाश की उपस्थिति में राष्ट्रीय स्टार्टअप पुरस्कार 2022 के नतीजों की घोषणा की जाएगी। गोयल मार्ग प्लेटफॉर्म मार्गदर्शन, परामर्श, सहायता, सुदृढ़ता और विकास भी लॉन्च करेंगे, जो समस्त सेक्टरों, चरणों और कार्यों से जुड़े स्टार्टअप्स और उद्यमियों के बीच मार्गदर्शन, मेंटरशिप को सुविधाजनक बनाएगा। प्रश्न, सहर्ष विशेष शिक्षा कार्यक्रम की शुरुआत किस राज्य सरकार ने की? उत्तर, त्रिपुरा राज्य सरकार ने। त्रिपुरा राज्य सरकार ने सामाजिक और भावनात्मक शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए सहर्ष विशेष शिक्षा कार्यक्रम की शुरुआत की। इसकी शुरुआत अगस्त 2022 में राज्य के 40 विद्यालयों में एक परीक्षण कार्यक्रम के रूप में की गई थी। अब इसे राज्य के सभी सरकारी और सहायता प्राप्त स्कूलों के लिए उपलब्ध कराया जाएगा। इसका उद्देश्य बच्चों को उल्लास एवं उत्साहपूर्वक पढ़ाई करने में सक्षम बनाना है। प्रदर्शन ग्रेडिंग सूचकांक के अनुसार वर्तमान में त्रिपुरा ग्रेड समूह के अंतर्गत आता है। राज्य सरकार 204 स्कूलों को सहर्ष पाठ्यक्रम के लिए प्रशिक्षित कर चुकी है, जबकि 200 और, और स्कूलों को जल्द ही प्रशिक्षित किया जाएगा। प्रश्न, किस देश में भारतीय शांतिरक्षकों को अनुकरणीय सेवा के लिए संयुक्त राष्ट्र पदक से सम्मानित किया गया? उत्तर, दक्षिण सूडान में। दक्षिण सूडान में संयुक्त राष्ट्र मिशन यूएनएमआईएसएस में सेवारत 1000 से अधिक भारतीय शांति सैनिकों को एक पुरस्कार समारोह में प्रतिष्ठित संयुक्त राष्ट्र पदक से सम्मानित किया गया।
अपर नाइल में एक विशेष पुरस्कार समारोह में दक्षिण सूडान में संयुक्त राष्ट्र मिशन के साथ तैनात भारत के 1171 शांति सैनिकों को उनकी अनुकरणीय सेवा के लिए संयुक्त राष्ट्र पदक से सम्मानित किया गया। प्रश्न, एफपीवी श्रृंखला का किस अंतिम पोत का कमीशन किया गया? उत्तर, आईसीजी जहाज कमला देवी। पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में fast patrol vessel FPV ICG जहाज कमला देवी को 12 जनवरी को कमीशन किया गया। यह तेज गश्ती पोत एफपीवी भारतीय तटरक्षक को Garden Reach Shipbuilders and Engineers GRSE Limited द्वारा डिजाइन, निर्मित और वितरित किया गया। गुयाना गणराज्य के लिए शिपयार्ड द्वारा निर्मित एक passenger cum cargo ocean going ferry MV Nalisha को भी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। यह किसी रक्षा सार्वजनिक क्षेत्र के शिपयार्ड द्वारा लैटिन अमेरिकी देश को निर्यात के लिए बनाया गया पहला ऐसा जहाज है। प्रश्न, ऑनलाइन गेमिंग में भारत के पहले उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना कहाँ की जाएगी? उत्तर, शिलोंग में। इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी तथा कौशल विकास और उद्यमिता राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने कहा कि भारतीय सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क के माध्यम से डिजिटल इंडिया स्टार्टअप हब मार्च 2023 तक ऑनलाइन गेमिंग में भारत का पहला उत्कृष्टता केंद्र शिलोंग में स्थापित करेगा। शिलोंग में उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना से पूरे उत्तर पूर्व क्षेत्र के स्टार्टअप और उद्यमियों को अगली पीढ़ी के ऑनलाइन गेमिंग पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करने के लिए प्रोत्साहन मिलने की संभावना है। प्रश्न, किस स्टार्टअप फर्म ने भारत का पहला पाँच जी सक्षम ड्रोन विकसित किया? उत्तर, आईजी ड्रोन्स ने। टेक स्टार्टअप फर्म आईजी द्वारा भारत के पहले पाँच जी सक्षम ड्रोन को विकसित किया है जो वर्टिकल टेक ऑफ और लैंडिंग में सक्षम है। इस ड्रोन को स्काईवॉक नाम दिया गया है। इसका उपयोग रक्षा और चिकित्सा अनुप्रयोगों के अतिरिक्त अन्य क्षेत्रों में भी किया जा सकता है। स्काईवॉक लगभग पाँच घंटे तक 10 किलो का पेलोड लेकर उड़ान भर सकता है। साथ ही यह ड्रोन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और थर्मल इमेजिंग जैसी क्षमताओं से भी लैस है। प्रश्न, किसने आर्कटिक स्वीडन में प्रथम उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र का उद्घाटन किया? उत्तर, यूरोपीय संघ ने। यूरोपीय संघ आर्कटिक स्वीडन में एक नए लॉन्चपैड के साथ छोटे उपग्रहों को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित करने की अपनी क्षमता बढ़ाना चाहता है। यूरोपीय अधिकारियों और स्वीडिश किंग कार्ल सोलहवें गुस्ताफ ने यूरोपीय आयोग के सदस्यों द्वारा स्वीडन की यात्रा के दौरान यूरोपीय संघ के पहले मेनलैंड ऑर्बिटल प्रक्षेपण परिसर का उद्घाटन किया।
यूरोपीय आयोग 27 राष्ट्रों का समूह है, जिसमें स्वीडन भी शामिल है। यूरोपीय आयोग के अध्यक्ष उर्सुला वॉन डेर लेयेन ने कहा कि छोटे उपग्रह वास्तविक समय में प्राकृतिक आपदाओं पर नजर रखने और यूक्रेन में रूस के युद्ध के आलोक में वैश्विक सुरक्षा की गारंटी देने में मदद करने के लिए महत्वपूर्ण हैं। प्रश्न, किसने तेईसवीं नेशनल स्केट चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है? उत्तर, फलक मुमताज ने। जम्मू कश्मीर की 11 साल की फलक मुमताज ने नेशनल स्केट चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। फलक मुमताज ने जम्मू में हुई नेशनल स्केट चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल हासिल किया है। वह वर्तमान में कुलगाम में आयशा अली अकादमी में छठी कक्षा में पढ़ रही है। चैंपियन ऑफ चैंपियन का खिताब जम्मू कश्मीर की नूर उल हया ने सीनियर महिला वर्ग में जीता। जम्मू कश्मीर की हनाया निसार ने जूनियर महिला वर्ग में चैंपियन का खिताब जीता। सीनियर पुरुष वर्ग में फैजान अहमद ने चैंपियन ऑफ चैंपियन का खिताब जीता। इसी के साथ आज का करंट अफेयर्स का यह सत्र समाप्त हुआ। दीजिए हमें इजाजत और हाँ, जाते जाते कृपया चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।